एक जंगल में एक गधा और एक लोमड़ी रहते थे, गधा और लोमड़ी के बीच बहुत अच्छी दोस्ती थी, वह दोनों अकसर जंगल में सांथ घूमने जाया करते थे, बरसात के मौसम में जंगल में चारों तरफ हरी हरी घास फैली हुई थी, जिससे जंगल बहुत ही दिखलाई दे रहा था, आसमान में नीलिमा चाय हुई थी और आसमान बहुत सुन्दर दिखलाई दे रहा था, वर्टिकल बार हरी हरी घास को देखकर लोमड़ी गधे से बोली, गर्मियों के दिनों में जंगल कितना सूखा पड़ी ड़ा था, और अब देखो हरी भरी घा गास के कारण जंगल कितना सुन्दर दिखाई दे रहा है, लोमड़ी की बात सुनकर गधा बोला, लोमड़ी बहन, तुम यह क्या बात कर रही हो, गास भी कहीं हरी होती है क्या, गास का रंग तो नीला होता है, गधे की बात सुनकर लोमड़ी को हंसी आ गई और लोमड़ी अरे गधे भाई, घास का रंग हराही होता है। गधा फिर बोला, घास तो मेरा भोजन है, तो क्या मुझे घास का रंग भी नहीं पता है? तुम तो मानसा हारी जीव हो, तुम्हें क्या पता घास का रंग कैसा होता है? गदहा और लोमडी दोनों अपनी बात पर अड़े रहे धीरे-धीरे दोनों में बहस होने लगी और दोनों एक दूसरे की बात मानने के लिए बिलकुल भी तयार नहीं थे。 दोनों को ही लग रहा था. सही है और वही दूसरे से ज्यादा बुधिमान है. लोमडी तो जनमजात चालाक होती है, वह गद्धी से बोली, इस तरह अगर हम दोनों बहस करते रहे, तो हमारी आपस लडाई हो जाएगी और और इससे हमारी दोस्ती खराब हो जाएगी, वर्टिकल बार इसी लिए अब इस बात का निर्णे किसी और पर छोड़ देते हैं, कि कौन सही है और कौन गलत, जो सही होगा वही बुध्धिमान माना जाएगा, उसी जंगल में एक बूढ़ा बंदर रहता था, बंदर बहुत ही होशियार और बुध्धिमान था, जंगल के सारे जानवर अपने आपसी विवाद सुलजाने के लिए उसी बंदर के पास जाया करते थे, गधा और लोमडी, दोनों ने निर्णय लिया कि इस बात का फैसला बंदर पर ही छोड़ देते हैं, कि कौन सही है और कौन गलत, लोमडी मन ही मन बहुत खुश हो रही थी, क्योंकि वह जानती थी कि घास का रंग तो हरा ही होता है, इसी लिए निर्णय उसी के पक्ष में आएगा, ग लोमडी की बात बंदर ने बड़े ध्यान से सुनी और अपना निर्णय देते हुए बोला, घास का रंग तो नीला ही होता है, इसी लिए इस विवाद में जीत गध्धे की ही होगी, बंदर की बात सुनकर गध्धा तो बहुत खुश हुआ, और नाचता गाता वहां से चला ही होता है, फिर आपने गधे को विजई घोशित क्यों किया, बुढ़ा बंदर बोला, ये सत्य है कि घास का रंग हरा ही होता है, किन्तु तुम तो एक बुद्धिमान प्राणी माने जाते हो और बुद्धिमान होकर एक मूर्ख गध्धे से वाद विवाद कर रहे हो, इसी लिए बुद्धिमानी के तराज उपर तुम फेल हो जाते हो, लोमणी को भी सारी बात समझ में आ गई, और वह अपना सा मूह लेकर वहाँ से चली गई